हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ उत्तराखंड का फेमस पकवान गडेरी की सब्ज़ी। इसे अक्सर सर्दियों में ही बनाया जाता है और जिन लोगों को ये समझ नहीं आ रहा कि गडेरी क्या होता है, उन्हें मैं बता दूँ कि ये अरबी के नाम से भी बुलाई जाती है। ये मैंने बड़े साइज़ की चार गडेरी ली हैं। सबसे पहले इन्हें हम बॉईल कर लेंगे। वैसे इन्हें बिना बॉईल के भी हम बना सकते हैं, लेकिन हम इन्हें यहाँ बॉईल करके बनाएंगे। इन्हें बॉईल कर लिया है मैंने। ये देखिए, ये अच्छे से उबल चुकी हैं। ये देखिए, प्रेस करके देखिए तो ये आराम से दब रही है अंदर को। अब इन सबको हम पहले कट कर लेंगे चाकू की मदद से। इन्हें साइज़ आप कैसे भी बड़ा या छोटा, जैसे मर्जी आपको पसंद हो, आप इसे काट सकते हैं। वैसे तो ये लोहे की कढ़ाई में बनाई जाती है, लेकिन हमारे पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो हम इसे नॉन स्टिक कढ़ाई में बनाएंगे। इन्हें छोटा बड़ा जैसे भी आपको पसंद हो, पहले आप इसे काट लें अच्छे से इस तरीके से। ये सर्दियों के दिनों में खाई जाने वाली सब्ज़ी है और उत्तराखंड में बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती है। ज़्यादातर लोग इसे खाना पसंद करते हैं और ये बहुत ही अच्छी बनती है। वैसे जो लोग यहाँ पे अरबी के नाम से जानते हैं, दिल्ली में जो ये अरबी आती है ये तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होती है। उन्हें पकाना भी थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि उबालने के बाद भी वो हार्ड ही रहती हैं। इसके लिए मैंने जो चीज़ें ली हैं ये नॉर्मल ही सब्जियों के लिए जो हम यूज़ करते हैं, प्याज, अदरक और लहसुन, ये सब लिया है। अब एक हम कढ़ाई लेंगे और इसमें हम तेल डाल देंगे। इसमें कोई भी तेल आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। जब तक जीरा ब्राउन कलर का हो जाएगा फिर इसमें मैंने चॉप की हुई अदरक डाल दी है। गैस की फ्लेम अभी हमने मीडियम रखी है। इसे थोड़ा सा ब्राउन होने पे ऐसे ही भूनेंगे। ये देखिए, अभी ब्राउन होने लगा है तो मैंने इसमें थोड़ा सा अदरक जो है घिस के डाल दिया है। आप चाहें तो अदरक को चॉप करके भी डाल सकते हैं। इसे भी थोड़ा ऐसे ही मैंने मिलाया है। अब इसमें मैंने प्याज डाल दी है। इसे भी थोड़ा हम भून लेंगे जब तक ये हल्का गोल्डन कलर का ना हो जाए। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये नॉर्मल सब्जियों की तरह ही बनती है, लेकिन थोड़ा इसका तरीका अलग होता है। हम इसे नॉर्मल तरीके से ही बना रहे हैं, वरना इसमें भांग के बीज वगैरह भी यूज़ होते हैं, लेकिन भांग के बीज मुझे पसंद नहीं है तो हम इसे नहीं यूज़ कर रहे हैं। इसमें मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल दिया था थोड़ा टेस्ट के लिए, और ये कटी हुई हरी मिर्च भी डाल दी है। इसे भी थोड़ा ऐसे ही मिलाएंगे। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा धनिया पाउडर, हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च मैंने डाली है इसमें, और थोड़ा सा ये किचन किंग मसाला भी मैंने डाल दिया है टेस्ट के लिए। इन सबको अच्छे से मिला लें। मसाला डालते वक्त हमने गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर दी थी। अभी भी गैस की फ्लेम बिल्कुल लो है। अब इसमें हम चॉप किया हुआ टमाटर डाल देंगे। आप चाहें तो इसका पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। ये इसको मिक्स कर लिया है मैंने अच्छे से। गडेरी की सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और दिल्ली में तो अक्सर नहीं मिलती, हमारे गांव से ही कभी आती है तो हम भी इसे इंजॉय करते हैं। इसमें मैंने पानी डाल दिया है। इसमें ज़्यादा पानी भी नहीं डालना, जितना हमें ज़रूरी है उतना ही पानी हम डालेंगे।
इसे अब थोड़ी देर मैं ऐसे बॉईल करने के लिए रखूँगी, क्योंकि गडेरी में कभी भी ठंडा पानी यूज़ नहीं करते। ये पानी में उबाल आ गया है, देखिए ये अच्छे से गर्म हो गया है। इसे मिला लिया एक बार मैंने। अब मैं इसमें कट की हुई गडेरी डाल दूँगी। ये सारी गडेरी मैं एक साथ इसमें डाल दूँगी थोड़ा थोड़ा करके। ये देखिए जितनी गडेरी हमारे पास है हमने उसी के हिसाब से इसमें पानी डाला था, ज़्यादा पानी भी हमने यूज़ नहीं किया है। अगर पहाड़ी भाषा में कहूँ तो हम थोड़ा लटपट गडेरी बनाएंगे। ये देखिए इसे मिक्स कर लिया है अच्छे से। मसालों में हमने अभी तक नमक ऐड नहीं किया था, तो अब हम इसमें नमक ऐड कर रहे हैं सबसे लास्ट में, ताकि लास्ट में हम नमक इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि हमें पता चल जाए क्वांटिटी का, हमें कितना नमक ऐड करना है। देखिए इसमें मैं थोड़ा और नमक ऐड कर दिया है। अब इसे थोड़ा सा ऐसे ही मिक्स करेंगे और इसे पकने के लिए रख देंगे ढककर, और गैस की फ्लेम हम बिल्कुल फुल कर देंगे। ये देखिए इसमें उबाल आ गया है और ये कितनी गाढ़ी हो चुकी है। हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। अब इसे थोड़ा गार्निशिंग कर देंगे और तैयार है हमारी गडेरी की टेस्टी सब्जी। ये हमने बॉईल करके बनाई थी। अगर आप बिना बॉईल करे भी इसे बना सकते हैं और बनाना चाहते हैं बिना बॉईल किए हुए, तो आपको गडेरी लेनी है और उसे पहले छील लेना है, लेकिन छीलने से पहले अपने हाथों पर अच्छे से ऑयल लगा लेना है, क्योंकि उसमें से कुछ चिपचिपा पदार्थ निकलता है जिससे आपके हाथों में खुजली हो सकती है। तो इसलिए पहले ऑयल लगा लें और फिर इसे छीलें। इसे कट करने के बाद अच्छे से हाथों को धो लें और जिस तरीके से हमने ये बनाई है उस तरीके से बना दें। अब हमने ये सर्व कर दिया है इसको। ये देखिए ये गडेरी की सब्ज़ी कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है दिखने में ही। ये देखिए ग्रेवी भी इसकी बिल्कुल सही बनी है, क्योंकि अच्छे से मेल्ट हो जाती है ना तो इसकी ग्रेवी भी अच्छी बनती है। ये देखिए तैयार है हमारी टेस्टी गडेरी की सब्ज़ी। तो कैसी लगी आपको हमारे उत्तराखंड की फेमस गडेरी की सब्ज़ी? आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरीके की आसान और इजी नई तरीके की रेसिपीज़ मैं लाती रहती हूँ। मिलूंगी आपसे फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.